नमस्कार दोस्तों आज हम आपके सामने पंच मोखी रुद्राश की चर्चा करने जा रहे हैं जो आसानी से बजार में उपलपत होता है अब सबसे पहले मापको रुद्राश की पेचान बताएंगे और उसके बाद उसकी पूरी डिटल बताएंगे तो सबसे पहले आप हमारे चैनल हिंदूइजम रिचर्स फांडेशन जेजी आर्टीयल ओफिस्यल को लाइक करें सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस्ट करें जिससे आपको नई नई जानकारी उप्लाप कराशना तो दोस्तों सबसे पहले हम इसका वाटर टेस्ट करेंगे पंचम की से पांच साल तक का भी है तो वह पानी में कुछ डूब भी जाएंगे और कुछ पानी की लिवल से नीचे लटक जाएंगे तो डूबना यह जरूरी नहीं कि दोनों डूबते ही हैं जो पुराना रहेगा वो डूबेगा तो सबसे पहले हम दिखाते हैं आपको यह अमरे प यह पंच मखी लेंगे जो दो से तीन साल पुरा नहीं आप देख सकते हैं यह यह पिर रू गया तो सारे रूपते हैं यह देखिए लेकिन ऊपर नहीं आना चाहिए अगर उपर आ गया तो वो फेग है ये देखी आप देख सकते हो यह पानी चीन के नीचे है तो मतलक यह रिया और यह अब हम इसका आपको मेंवा बताएंगे को जो पंचमकी रुद्राक्स होता है दूस्तों ये भगवान का रोद्र सुरूप है और पंचमकी ब्रह्मा का भी इसको परतिक माना जाता है और इसके प्रतनिद्द करता ग्रह जो है देव देव गुरु प्रस्पत है तो ब्रस्पती गुरु की करपा के कारण आपको गुरु का भी प्रभाव इसमें रहता है और ये हर कोई व्यक्ति हो मेलाएं हो बुजर्ग हो बच्चे हो कोई भी पंचमकी दार्ण कर सकता है किसी को कोई दिखाने की जरूर नहीं होती और पंचमकी आप एक छे ग्यारा एक कि सिक्यावन एक सुवाट कितने भी धारण कर सकते हैं तो पंचमकी रुद्राक्ष दोस्तों कालागनी का भी कालागनी रौद्रखा भी प्रती है और इसको पहनने से हर्देश साफ रहता है हाट जो है हाट अगर क्लीन करना है पोलस्ट्रों को खतम करने की तागत पंचमक कि रुद्राक्ष में होती है तो जो भी हाट के मरीज होते हैं ज्यादा तर तो पंचमकी रुद्राक्ष की माला धारन करते हैं इससे हाट आने की हाट अटक आने की संभावना बहुत कम हो जाती है और मित्रों पंचमकी रुद्राक्ष जीवन में प्रगति का भी कारक है औ और तमाम तरीके के दुखों से निजात दिलाता है पंचमखी रुद्राक्स बगवान शिवकार रोद्र सुरूप माना जाता है और यह बहुत पावर्फुल रुद्राक्स होता है और यह आपको हर जगे मिल जाएगा पन इसमें भी बहुत से लोग नकली बना के वेश्टे ह हैं जबकि इसकी ज्याद़ कोई कोश्ट होती नहीं है पन हां अगर यह जितना पुराना होगा अतनी कोश्ट इसकी होती है अभी जैसे कि हमने आपको यह बताया यह रुद्राक्स 20-25 साल पुराना है आसपास तो यह थुड़ा मेगा हो जाता है बाकि यह सब हैं यह शस्त सप्राइज रहता है तो दोस्तों आपको कैसी हमारी वीडियो लगी आप पंच मुखी रुद्राक कहीं से भी लेके दाण कर सकते हैं और इसका लाव ले सकते हैं आप हमारे से भी डायक्त मागा सकते हैं हमारा नमबर नीचे लिंक में दिया हुआ है और नीचे हमारी फैई नमबर है आप konmile जड़े के कि किसी भी उपशे फै फैंट कर सकते और हम प्रत डे सकते हैं हम आपको कोरिये भारत में तीन से चार दिन के अंदर पौंचा देते हैं और विद्धिस में रहते हैं तो हमारे चांस्ता से डिलिवर हो जाता तो दोस्तों अगर आप इच्छो के हैं तो हमारे से भी प्राप्त कर सकते हैं या आप किसी से भी आप ले सकते पंजबगीर उद्राज और लेके आप धारन करें और इसका लाप जरूर लें नमस्कार दोस्तों हर हर महादेव ओम नवस्चिवायः